Keystone Realtors Rustam ji Anil ji क्या सलाह देंगे इस पर?
बिल्कुल तैयार है। हम्म।
आपने वैसे कहा था कि लिस्टिंग के बाद भी इसको आप देख सकते हैं।
या तो लिस्टिंग के बाद खरीदे या लॉन्ग टर्म के लिए खरीदे, रिस्क लेने वाले इन्वेस्टर्स, क्योंकि लिस्टिंग जो हमारा अंदाजा था कि इशू प्राइस के आसपास होनी चाहिए, अब भी अंदाजा वही है कि पाँच सौ इकतालीस रुपए की जो इशू प्राइस है उसके आसपास होनी चाहिए।
हाँ यस,
दो गुना इशू भरा था, राइट। आ, मेरा ये मानना है या तो इशू प्राइस के आसपास या थोड़ी सी प्रीमियम पे दस पंद्रह रुपए, पाँच से पंद्रह रुपए प्रीमियम पर हो सकती है। तो वो पाँच सौ रुपए के स्टॉक में पाँच पंद्रह रुपए प्रीमियम की कोई खास वैल्यू नहीं होती, लेकिन हाँ इशू प्राइस के नीचे नहीं लिस्ट होगा ऐसा लगता है, इशू प्राइस के आसपास थोड़ा सा ऊपर लिस्ट हो सकता है।
कोई वैल्यू नहीं है।
लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स होल्ड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स अपनी सुविधा के अनुसार कोई स्टॉप लॉस समझ कर लगा लें, पाँच सौ पच्चीस रख लें रैंडमली हाँ। कि दस पंद्रह रुपए की रिस्क है, उससे ज़्यादा नहीं। आ, वो एक स्टॉप लॉस अगर शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स हैं, हमने शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स को लगाने की राय तो नहीं दी थी, ये सिर्फ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए था या रिस्क टेकिंग इन्वेस्टर्स के लिए था या लिस्टिंग के बाद खरीदने की राय थी।
जी।
तो अगर लिस्टिंग के बाद नीचे मिले तो लेना चाहिए, कंपनी बढ़िया है, ब्रांड अच्छी है, रेपुटेशन बढ़िया है, प्रमोटर्स बढ़िया है, वैल्यूएशंस रीजनेबल है, महँगे नहीं है, सस्ते बिल्कुल भी नहीं है। आ, तो नए आईपीओ के लिए जो थोड़े सस्ते वैल्यूएशन होने चाहिए वो मिसिंग है। आ, अगर आप मुंबई के जो बाकी रियल एस्टेट कंपनियां हैं, स्पेशली ओबेरॉय टाइप से आप कंपेयर करें तो उनके बराबर के वैल्यूएशन है, तो मैं उतने वैल्यूएशन नई कंपनी को नहीं देना चाहता। तो थोड़ा सस्ता होता तो बेहतर था। कंपनी के बिजनेस और फंडामेंटल में कोई इशू नहीं है, प्राइसिंग थोड़ी सी एग्रेसिव थी, लेकिन फिर भी जिस तरह का रेस्पॉन्स मिला है, दो ही गुना जो इशू बढ़ता है उसमें अंदाजा लगाना बहुत मुश्किल होता है कि लिस्टिंग के बाद कैसा हो सकता है।
मुश्किल होता है। हम्म।
तो जो कंपनी की रेपुटेशन और ब्रांड है उस हिसाब से हो सकता है लिस्टिंग के बाद थोड़ा और बढ़ जाए, कोई दिक्कत नहीं है। तो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स 525 का स्टॉप लॉस रखें, थोड़ी प्रीमियम के साथ लिस्टिंग हो सकती है, होल्ड करें।
ठीक है, थोड़ी प्रीमियम के साथ लिस्टिंग हो सकती है, होल्ड करें। वैसे भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए ज़्यादा बेहतर विकल्प था, जैसा अनिल जी ने कहा था। देखते हैं अब आज लिस्टिंग के बाद क्या कमाल करता है। इसके अब आज बाजार में होगा डेब्यू Keystone Realtors. ओके, नजर रखेंगे इस।